गुड मॉर्निंग एवरीवन तो अभी हमारा कौन सा पिरेड हुआ? मैट्स का जो शब्दा मैट न लिया था अभी हम कौन सा लेंगे? इंग्लीश तो तैम में, which class you are in? We are in UKG and our subject is English और लास्ट पिरेड में हमने क्या लिया था? साउंड्स कौन से बालेट? A Apple Alligator B Balloon Ball A का साउंड क्या एगा? A B का साउंड एगा? B C का साउंड क्या एगा? Cup C for cake C for cup C का साउंड क्या आ रहा है? Cup और D का साउंड क्या एगा? D D for dog D for donkey D for doctor D का साउंड क्या हो रहा है? D D E का साउंड क्या एगा? A A A for egg E for egg E for elephant तो हम कौन सा साउंड प्रोडूस कर रहे है? E का A F का क्या साउंड प्रोडूस कर रहे है? F F F for fish तो हम क्या साउंड प्रोडूस कर रहे है? F F F F Ferry क्या साउंड प्रोडूस हो रहे है? F F Ferry और देन? G G का क्या साउंड है? G G for क्या क्या आता है? G for आता है Gun Gun और Graves तो कौन सा साउंड प्रोडूस कर रहे है? G का G G और फिर क्या आता है? H for hat H for horse तो H for कौन सा साउंड प्रोडूस हो रहे है? H Very good H का H sound प्रोडूस हो रहे है सब को याद हो गया सब साउंड ठीक है अभी हम next exercise की तरफ बढ़ेंगे तो मुझे यहाँ पे match the pair करना है तो मुझे आप बताओ A वाला sound क्या रहेगा? A for Apple तो यहाँ पे Apple कहा है? यहाँ Apple तो हम दुसको क्या करेंगे? match करेंगे A for बोलो मेरे साथ Apple क्या होगा? मैंसे पेरे के साथ यह है Apple तो A के साथ Apple Then Then next क्या है? C C से Related Object कौन सा है यहाँ पर? बताओ बताओ C से Related क्या है? देखो यह Gun है यह Butterfly है यह Flower है यह Apple है यह Cake है यह Egg है और यह है Honey तो बताओ C से Related Object क्या आ रहा है? यहाँ पे Cake सबने बराबर गेस किया C for Cake तो हम क्या sound produce कर रहे है? क कर से sound कर रहे हैं अपर? तो हम क्या pair match करेंगे? C से Cake Cake Next क्या आता है E E for Elephant E for X तो क्या E का sound है? A A से E से X तो यहाँ पे हैं अपने X तो हम किसे match करेंगे? E से E से आएगा X Right? अभी Next क्या आता है? H Match तो बताओ इसमें Object X से related कौन सा है? Match कौन सा करेंगा? Gun करेंगा? Gun G-U-N Gun या Butterfly करेंगा? या Flower या Apple कौन सा करेंगा? Cake करेंगा? या Eggs करेंगा? या Honey H for Honey H for Honey तो हमने कौन सा sound produce किया है? H का हमने sound produce किया है? H Honey H for Horse H for Hat तो हमने कौन साइट किया है? तो हमने कौन साइट किया है? H ठीक है? H का Honey देखा मैरे match क्या है? Next क्या आएगा? B B B से बताओ बताओ Honey आता है B से Butterfly B का साउंड कौन सा आ रहा है? आपे क्या आएगा? D क्या आएगा? D D for Dog D for Doctor D for Donkey और क्या होगा? D for देखते हैं अभी क्या गन आता है? D से गन? गन तो D से आता है Butterfly रित हो गया Flower Flower आता है D से No तो Egg Honey Doll D से Doll तो हम B का कैसे साउंड प्रोडूस कर रहा है? Doll यहाँ आपे हम लिख लेते हैं D से Doll तो हम किसे पैयर करेंगे? D से Doll लिख रहे हैं यहाँ चोटी सी डॉ Doll अभी next कहेगा F F का साउंड बताँ मुझे F का साउंड F याद है? F F से F F Fish F F Fairy F क्या था F बताओ F देखो कौनसा नाइज दुपहर होगा? यह क्या है? Gun Butterfly Flower F Flower Flower तो हम कौनसा Flower बोलते हैं है? हम कौनसा साउंड प्रोडूस करें? स्टार्टिंग में Flower Flower F का हम कौनसा साउंड सीख रहे हैं प्रोडूस करें? F का साउंड क्या हैगा? F F के होगा Flower और F का साउंड होगा F दराबर? F तो तो वोट्स नेट्स? G G का हमने साउंड क्या पढ़ा है था? क्या पढ़ा था हमने G का साउंड? G G का साउंड हमने पढ़ा है था? G Right? G से क्या आथपी है? Gun G for Gun G for G G for G क्या हो रहा है? G ठीक है? A का F C का K E का A H का H B का B B का D F का F G का G फिर से एक बाद पहले देखतें A का Apple जेकर मैं कैसे बोल रही है? Apple C का Cake क क Cake E का Eck Elephant Eck Right? H का Honey H H का H Honey B का Butterfly B का होगा Pasterfly B का Ball B D का साम्च होगा B और D का D D का होगा Doll D D Donkey Doctors Dog D D D D Right F का Flower क्या होगा? F Flower F Fish कैसे साम्ट प्रडूस हो रहा है? Fish F Right F F Fish F Flower Than D आया सब के दान में? कि आया सब किनाल में सबको साउंड समझ में और मैस भी पेर समझ में अभी मैं आपको कुछ आपको अपने कॉपी में कर लेना है ठीक है और साउंड की प्रैक्टिस करना है ठीक है ओमवग बेजना है ठीक है चलो बाब बाई